प्रभात प्रिय विद्यार्थियों, आज हम स्नातक द्वितीय वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र की द्वितीय इकाई प्रारंभ करने जा रहे हैं। विद्यार्थियों, द्वितीय प्रश्न पत्र की द्वितीय इकाई अर्थात हमारे हिंदी साहित्य के सेकंड PAPER की सेकंड यूनिट, जिसमें राजभाषा, राष्ट्रभाषा, संपर्क भाषा, संचार भाषा, रचनात्मक भाषा, यानी कि भाषा के जो विविध रूप हैं, इन्हें पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। तो यह बहुत ही सरल और बहुत ही संक्षिप्त सा हमारा टॉपिक है सेकंड यूनिट का। सेकंड यूनिट में देवनागरी लिपि का उद्भव और विकास तथा देवनागरी लिपि का मानक रूप, इसे भी पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। आज की इस कक्षा में विद्यार्थियों, हम भाषा के इन विविध रूपों पर चर्चा करेंगे। प्रारंभ करते हैं आज की हमारी कक्षा राजभाषा से। राजभाषा अर्थात संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा राजभाषा कहलाती है। संविधान द्वारा संरक्षण प्राप्त, संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त, अर्थात सरकारी जो भी कार्य हैं वह किस भाषा में किए जाएंगे, इसका स्पष्ट उल्लेख संविधान में किया गया है। और हम सभी जानते हैं कि संविधान द्वारा हिंदी को राजभाषा का यह गौरव दिया गया है। संविधान निर्माण के समय संविधान सभा के सामने यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न था कि भारत एक बहुभाषा भाषी देश है जहाँ विविध भाषाएं बोली जाती हैं, तो इन विविध भाषाओं में से राजभाषा के रूप में किस भाषा को स्वीकार किया जाए, इस पर पर्याप्त विचार विमर्श किया गया। और पर्याप्त विचार विमर्श के पश्चात संविधान सभा ने सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया कि हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया जाएगा। तो इसी के तहत संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस, संविधान के भाग सत्रह और भाग सत्रह के अध्याय एक और अध्याय एक की धारा तीन सौ तिरालीस में यह व्यवस्था, यह प्रावधान किया गया कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के राजकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। अर्थात अंक जो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ये जो भी हैं, इन अंकों का रूप कौन सा प्रचलित होगा? हिंदी में जो लिखे जाते हैं वह नहीं, अपितु जो अंतर्राष्ट्रीय रूप पर मान्यता प्राप्त है, जिसे हम सभी लोग सामान्य रूप से लिखते हैं, अंकों का रूप वही स्वीकार किया गया। तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में हिंदी को राजभाषा का गौरव दिया गया। चूँकि संविधान सभा द्वारा राजभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार करने का यह निर्णय 14 सितंबर उन्नीस को लिया गया था। इसी कारण विद्यार्थियों, हम प्रति वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। संविधान के अनुच्छेद 343 जहां हिंदी को राजभाषा स्वीकार किया गया है, वहीं यह प्रावधान भी किया गया कि जब तक हिंदी राजभाषा के रूप में पूर्ण रूप से स्वीकृत नहीं हो जाती, तब तक पंद्रह वर्षों के लिए अंग्रेजी को भी अंग्रेजी का प्रयोग भी किया जाता रहेगा। तो पंद्रह वर्षों तक, यानी कि यह समयावधि जो समय है 1965 में समाप्त हो रहा था। किंतु विडंबना देखिए कि राजनीतिक दबाव के कारण यह जो समय है वह संविधान संशोधन के द्वारा निरंतर बढ़ा, बढ़ता चला गया और आज भी अंग्रेजी जो है संविधान द्वारा राजभाषा के रूप में स्वीकार न होने पर भी अपना वर्चस्व भारत में बनाए हुए है। आज भी अंग्रेजी का प्रयोग हिंदी की तुलना में अधिक किया जा रहा है। अब हम बात करें कि संघ की, भारत की राजभाषा हिंदी है। संघ की राजभाषा हिंदी के अतिरिक्त अगर हम भारत के अन्य राज्यों की बात भी करें तो बहुत सारे राज्य हैं जिन्होंने राजभाषा हिंदी को अपनाया है। ये उत्तरी भारत के राज्य हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हिंदी, सॉरी, दिल्ली, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तरांचल। ये दस राज्य हमने जब पिछली यूनिट में हिंदी भाषा, उसकी बोलियों का अध्ययन कर रहे थे, तब हमने अध्ययन किया था कि ये राज्य हिंदी भाषी क्षेत्र कहलाते हैं तो इन राज्यों की राजभाषा भी हिंदी स्वीकार की गई है। इनके अतिरिक्त कुछ राज्य ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी प्रादेशिक भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया है। जैसे पंजाब की राजभाषा पंजाबी है, बंगाल की राजभाषा बंगला है, आंध्र प्रदेश की राजभाषा तेलुगु, कर्नाटक की राजभाषा कन्नड़ है। तो इन प्रांतों में क्या है कि सरकारी कामकाज प्रांतीय भाषा में तो हो ही रहा है, साथ ही साथ अंग्रेजी में भी हो रहा है। तो राजनीतिक दबाव के कारण अंग्रेजी जो पंद्रह वर्षों के लिए ही जिसकी व्यवस्था की गई थी प्रयोग में लेने की, वह व्यवस्था निरंतर बढ़ती ही चली गई और आज भी हम अंग्रेजी का प्रयोग कर रहे हैं। अब हम बात करें संविधान के प्रावधानों की, तो संविधान में राजभाषा संबंधी अनुच्छेद भाग सत्रह में उल्लिखित है। संविधान के भाग सत्रह अध्याय एक और अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस, जैसे कि हमने चर्चा की, संघ की राजभाषा हिंदी व लिपि देवनागरी होगी। अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस में राजभाषा आयोग के गठन की बात कही गई है। 345, 46 और तीन प्रादेशिक भाषाओं से संबंधित हैं। अनुच्छेद 348 में उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, संसद और विधान मंडल में जो विधेयक प्रस्तुत किए जाते हैं उनकी भाषा पर विचार किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ उनचास में भाषा से संबंधित जो विधियाँ हैं उन्हें अधिनियमित करने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 350 विद्यार्थियों जहाँ जनसाधारण की शिकायतें दूर करने के लिए जो आवेदन पत्र प्रस्तुत किए जाते हैं उन आवेदनों में कौन सी भाषा प्रयुक्त की जानी चाहिए इसका उल्लेख किया गया है। साथ ही साथ प्राथमिक स्तर पर जो शिक्षा है वह मातृभाषा में दी जानी चाहिए, इसका उल्लेख भी अनुच्छेद 350 में किया गया है। तो अनुच्छेद 350 काफ़ी महत्वपूर्ण है विद्यार्थियों। अनुच्छेद 343 और 350 और तीन सौ इक्यावन तीनों ही महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए सरकार के कर्तव्यों और दायित्वों का उल्लेख किया गया है। इस बार अगर हम देखें कि संविधान में यद्यपि हिंदी को राजभाषा के रूप में मजबूती प्रदान की गई है, किंतु राजनीतिक दबाव के कारण भी, राजनीतिक दबाव के कारण आज भी हिंदी को वास्तव में वह गौरव, वह स्थान प्राप्त नहीं हो पाया है जिस, जिसकी वह अधिकारिणी रही है। आज भी राजभाषा न होते हुए भी भारत में अंग्रेजी का वर्चस्व बना हुआ है। अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस में जो राजभाषा आयोग के गठन से संबंधित अनुच्छेद है उसके अनुपालना में राष्ट्रपति ने 7 जून 1955 को राजभाषा आयोग का गठन किया था, जिसकी अध्यक्षता बीजी खेर ने की थी। इसके अंतर्गत विभिन्न राज्यों से 20 सदस्य शामिल किए गए थे और इस आयोग ने कुल 19 सिफारिशें प्रस्तुत की थी। और इसी के आधार पर सन 1976 में राजभाषा अधिनियम 1976 पारित किया गया। और इस अधिनियम की सबसे महत्वपूर्ण बात थी कि इसके द्वारा भारत संघ के जो राज्य हैं उन सभी राज्यों को तीन वर्गों में विभक्त कर दिया गया। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और संघ क्षेत्र दिल्ली, जो कि हिंदी भाषी प्रदेश है, इन्हें क श्रेणी में रखा गया। और इनके लिए यह प्रावधान किया गया कि केंद्रीय कार्यालय द्वारा इन राज्यों के साथ, क श्रेणी के राज्यों के साथ जो भी पत्र व्यवहार है वह हिंदी में ही किया जाएगा। दूसरी श्रेणी में पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, चंडीगढ़ और अंडमान निकोबार को रखा गया। इन्हें ख श्रेणी में रखा गया और ख श्रेणी के राज्यों के लिए यह प्रावधान किया गया कि इन राज्यों के साथ केंद्रीय कार्यालय जो पत्र व्यवहार है वह हिंदी और अंग्रेजी दोनों में कर सकता है।
बाकी जो भी भारत के प्रदेश बचे, जो भी राज्य शेष रहे, संघ शासित क्षेत्र थे, वह गैर श्रेणी में शामिल किए गए। हम समझ सकते हैं कि जो दक्षिणी भारत के जितने भी राज्य हैं, वह गैर श्रेणी के अंतर्गत आते हैं और गैर श्रेणी के राज्यों के लिए यह प्रावधान किया गया कि इन राज्यों के साथ केंद्र जो पत्र व्यवहार है, वह केवल और केवल अंग्रेजी में ही करेगा। इस महत्वपूर्ण कि भारत के जितने भी राज्य हैं, इन्हें तीन वर्गों में विभक्त किया गया। इनके अतिरिक्त इस अधिनियम के कुछ अन्य प्रावधान भी थे, जिसके अनुसार केंद्रीय कार्यालयों में जो भी रजिस्टर प्रपत्र संधारित किए जाते हैं, वह हिंदी और अंग्रेजी दोनों में किए जाएँगे। साथ ही यह व्यवस्था भी की गई कि यदि केंद्रीय कार्यालयों में कोई पत्र हिंदी में आता है तो अनिवार्य रूप से उसका उत्तर हिंदी में ही देना होगा। और कार्यालय के प्रधान का यह दायित्व भी बताया गया कि हिंदी के अधिकाधिक प्रचार प्रसार के लिए उसे कार्य करना है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि संविधान निर्माताओं ने या भारतीय संविधान में राजभाषा के रूप में हिंदी को एक मजबूत दृढ़ स्थिति प्रदान करने की पर्याप्त कोशिश तो की गई है, किंतु आज भी भारत में अंग्रेजी राजभाषा न होते हुए भी अपना वर्चस्व बनाए हुए है। तो राजभाषा के रूप में हिंदी के सामने कुछ समस्याएँ आती है, तो हम देखते हैं कि व्यवहारिक रूप से ये समस्याएँ कौन-कौन सी हैं। क्योंकि भारत पर क्या है, बहुत लंबे समय तक अंग्रेजों का शासन रहा है, इसलिए लोग क्या है, अंग्रेजी का व्यवहार करना, इंग्लिश बोलना अपनी उच्चता और गौरव का प्रतीक समझते हैं और इसी कारण वह हिंदी का प्रयोग करना हीनता का बोधक मानते हैं। दूसरा, हम अगर देखें व्यवहारिक समस्या तो हिंदी की वर्णमाला में बावन अक्षर हैं और इसी कारण टाइपराइटर, कंप्यूटर और छापे खाने का जो काम है वह हिंदी में उतनी तेज़ी से नहीं हो पाता है जितना कि वह अंग्रेजी में संभव है। तीसरी व्यवहारिक समस्या हमें यह नज़र आती है कि विदेशों से हमें जब भी संपर्क करना होता है या हमें विदेशों में जाना पड़ता है तब हमें अंग्रेजी का प्रयोग ही करना पड़ता है। तो इसी कारण जो विदेश में जाने के इच्छुक लोग हैं वो अंग्रेजी का ही व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए पूर्ण रूप से अंग्रेजी का ही प्रयोग करते हैं और इसी कारण वह हिंदी का प्रयोग या हिंदी का प्रयोग करना भूल बैठते हैं। अब हम देखें कि ये जो समस्याएँ हैं, इन समस्याओं का समाधान कैसे हो सकता है। तो समाधान तो यही है कि हमें यह समझना होगा, हमें देशभक्ति, राष्ट्रीयता और भारतीय संस्कृति की श्रेष्ठता का भाव स्वयं में जागृत करना होगा और यह भाव सुदृढ़ करना होगा कि अंग्रेजी का प्रयोग करना गौरव और श्रेष्ठता का प्रतीक कतई नहीं है, अपितु हिंदी का प्रयोग करना ही हमारी श्रेष्ठता और गौरव का प्रतीक है। इसके अतिरिक्त जो टाइपराइटर, कंप्यूटर छापे खाने हैं, उसमें हिंदी की प्रवृत्ति के अनुरूप सुधार कर किया जाना चाहिए, जिससे हिंदी में जो भी टाइपिंग का कार्य है वह शीघ्रता से किया जा सके। तो इस प्रकार हम देखते हैं राजभाषा का तात्पर्य है संविधान द्वारा स्वीकृत सरकारी कामकाज की भाषा। और संविधान के अनुच्छेद 343 के द्वारा यह व्यवस्था की गई है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। और राजभाषा संबंधी जो भी प्रावधान है वह संविधान के अनुच्छेद तीन से लेकर तीन सौ इक्यावन तक किए गए हैं। तो विद्यार्थियों, आज के वीडियो में हम इतनी ही चर्चा करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम राष्ट्रभाषा, संपर्क भाषा, संचार भाषा आदि के संबंध में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।